Hello friends, welcome to Literary Love. Channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप कोई भी वीडियो कभी मिस ना करें। साथ ही अब आप हमें फेसबुक पे भी फॉलो कर सकते हैं।
फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम बात करेंगे famous Irish playwright G B Shaw की एक प्ले के बारे में जिसका नाम है Candida. इसे 1894 में लिखा गया था और 1898 में इसे पब्लिश किया गया था उनकी कलेक्शन प्लेज प्लेजेंट में। फ्रेंड्स, ये प्ले एक थ्री एक्ट प्ले है, यानी ये पूरी प्ले थ्री एक्ट्स में डिवाइडेड है और साथ ही ये एक सीरियस कॉमेडी है। फ्रेंड्स, इस प्ले की थीम है फ्रीडम ऑफ डोमेस्टिक विमेन, यानी महिलाएं जो घर में रहती हैं, घर के काम करती हैं, जो हाउस वाइफ्स होती हैं, उनके फ्रीडम के बारे में इस प्ले में डिस्कस किया गया है। उनके ऊपर कितना वर्कलोड होता है और पूरी फैमिली उन पर कितनी ज़्यादा डिपेंडेंट होती है, मगर इतना होने के बाद भी उन्हें सही रिस्पेक्ट नहीं मिलता, सही केयर नहीं मिलती है। फ्रेंड्स, जी बी शॉ एक आयरिश प्ले राइट, क्रिटिक, पॉलीमिसिस्ट और पॉलिटिकल एक्टिविस्ट थे। उनका जन्म हुआ था 26 जुलाई 1856 में और उनकी डेथ हुई थी 2 नवंबर 1950 में। उन्हें अपनी पूरी लाइफ टाइम में नोबेल प्राइज़ और ऑस्कर इन दोनों ही अवार्ड से सम्मानित किया गया है और उनकी फेमस वर्क्स में Man and Superman, Pygmalion, Saint John ये सभी शामिल हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, अब इस स्टोरी को समझने की कोशिश करते हैं। फ्रेंड्स, इस प्ले को स्टार्ट करने से पहले हम इसके कैरेक्टर्स के बारे में कुछ बातें जान लेते हैं। इस प्ले की मेन कैरेक्टर का नाम है Candida, जो कि एक 33 ईयर ओल्ड मैरिड वुमेन है। इसके दो बच्चे हैं और ये अपनी मैरिड लाइफ में बड़ी खुश रहती है। इसके हस्बैंड का नाम है रेवरेंड James मीवर मॉरल, जो कि एक clergyman है, अपने व्यूज़ में कम्युनिस्ट हैं और बहुत ही ज़्यादा हार्ड वर्किंग हैं। इनके लिए इनके वर्क से ज़्यादा इम्पोर्टेंट कुछ भी नहीं है, मगर ये अपनी वाइफ Candida से बहुत प्यार करते हैं। तीसरा कैरेक्टर है Eugene Marchbanks का। ये एक 18 ईयर ओल्ड यंग मैन है, बहुत ज़्यादा पोएटिक है अपने अंदाज में और दुनिया को एक सॉफ्ट नेचर से देखता है। साथ ही ये रॉयल फैमिली से भी बिलोंग करता है, तो इस प्ले में इसकी इम्पोर्टेंस और भी ज़्यादा बढ़ जाती है। नेक्स्ट कैरेक्टर है मिस्टर बर्गेस का, जो कि Candida के फादर हैं। एक तरह से कहा जाए तो ये बहुत धूर्त हैं, पैसे कमाने में विश्वास रखते हैं, मोरालिटी नाम की चीज़ नहीं है इनके अंदर, हमेशा अपना फ़ायदा ढूंढते रहते हैं। अगला कैरेक्टर है रिवरेंड अलेक्जेंडर का, जो कि जेम्स की तरह ही एक clergyman है। इन्हें लेक्सी के नाम से सभी बुलाते हैं इस प्ले में और ये जेम्स को अपना आइडल मानते हैं। साथ ही लास्ट कैरेक्टर है मिसेस प्रॉस्पेराइन गार्नेट का, जिसे प्रॉसी कह के प्ले में बुलाया जाता है।
ये James Morell की असिस्टेंट और टाइपिस्ट है और उसे सीक्रेटली लव भी करती है, मगर Candida से भी इसके रिलेशंस बहुत अच्छे हैं। तो फ्रेंड्स, ये सभी मेजर कैरेक्टर्स थे। अब चलिए स्टोरी पर आते हैं। स्टोरी की सेटिंग रखी गई है नॉर्थ ईस्ट लंदन में और अक्टूबर का मंथ चल रहा है। फ्रेंड्स, यहाँ एक बात और जानने वाली है कि इस प्ले की जो टाइम स्पैन है वो एक ही दिन की है, यानी ये प्ले सुबह के समय स्टार्ट होता है और रात को ये एंड हो जाता है। तो प्ले की स्टार्टिंग में सुबह का समय है और ये जो James Morell है ये अपने ऑफिस में बैठा हुआ है, लेटर्स देख रहा है और प्रॉसी जो है उसके बगल में बैठ कर के लेटर्स टाइप कर रही है। प्रॉसी कहती है मॉरेल को कि आपको एक इनविटेशन मिला है हक्सटन फ्रीडम ग्रुप से, जो कि एक कम्युनिस्ट ग्रुप है। वो चाहता है कि आप उन्हें संडे को एड्रेस करें। तो मॉरेल कहता है कि नहीं, मैं फ्री नहीं हूँ, उस दिन मुझे चर्च में स्पीच देनी है, तुम कोई दूसरा दिन देखो। तो प्रॉसी कहती है कि आप तो किसी भी दिन फ्री नहीं हैं, हर दिन आपके लिए कोई ना कोई अपॉइंटमेंट है। अब जैसे 28 को ही देख लीजिए, आपको एक बहुत बड़ी कंपनी में डिनर करने जाना है। तो जो मॉरल है वो कहता है कि डिनर कोई बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, तुम उसे कैंसिल कर दो और वो दिन जो है तुम हक्सटन फ्रीडम ग्रुप को दे दो, मैं उस दिन वहाँ चला जाऊँगा। अब इतना हो ही रहा होता है कि बीच में लेक्सी आता है, ये जो जेम्स अलेक्जेंडर है वो आता है। मॉरल उसे बताता है कि आज उसकी वाइफ Candida वापस आने वाली है दो दिनों के लिए और उसे पिक करने के लिए जाना है Candida को। वो बताती है कि वहाँ जाने पर बच्चों की तबीयत ख़राब हो गई है, उन्हें शायद कुछ इन्फेक्शन हो गया है और Candida उनके कपड़े लेने आ रही है। साथ ही मॉरल जो है वो लेक्सी को एडवाइस देता है कि अब तुम्हारी भी उम्र हो गई है, तुम भी एक काम करो, Candida जैसी एक लड़की ढूंढो और शादी करके सेटल हो जाओ। अब ये सारी बातें चल रही होती हैं कि लेक्सी मॉरल को बताता है कि मिस्टर बर्गेस, जो कि मॉरल के फादर इन लॉ हैं, Candida के फादर हैं, वो उससे एक प्राइवेट कन्वर्सेशन करना चाहते हैं और वो उससे मिलने आ रहे हैं। तो मॉरल जो है वो सरप्राइज्ड हो जाता है कि आखिर मिस्टर बर्गेस क्यों आ रहे हैं। तीन साल पहले हमारी झगड़ा हुआ था, लड़ाई हुई थी, तब से हम आपस में मिले नहीं हैं, हो सकता है अपनी बेटी से मिलने आ रहे होंगे। और इतना कहकर वो बाहर निकल जाता है उस कमरे से। अब जो प्रॉसी है वो लेक्सी से कहती है कि मैं मॉरेल से परेशान हो गई हूँ, जब देखो Candida की तारीफ़ करते रहता है, Candida ऐसी है, Candida वैसी है। तो लेक्सी कहता है कि तुम जेलस हो Candida से, वो तो अच्छी है ही, तुम ज़रूर उससे जेलस हो। लेकिन प्रॉसी उसकी बात को टाल देती है, इस बात से इनकार कर देती है। अब लेक्सी वहाँ से जाने ही वाला होता है कि उसी समय मिस्टर बर्गेस आ जाते हैं। मॉरल लेक्सी से कहता है कि बाहर बहुत ठंड पड़ रही है, एक काम करो, तुम मेरा ये रुमाल लेके जाओ, तुम्हें ठंड लग सकती है। लेकिन बर्गेस को ये बात अच्छी नहीं लगती, उसे नहीं पसंद कि कोई अपने स्टाफ से अच्छा बिहेव करे, उसे लगता है कि इसकी कोई ज़रूरत नहीं है।
खैर, ये बात आगे बीतती है और जो मिस्टर बर्गेस हैं वो आके मॉरल से कहते हैं कि मैंने तुम्हें माफ़ किया। लेकिन ये बात सुनते ही मॉरल को बहुत ज़ोर से गुस्सा आ जाता है कि हमारे झगड़े में तुमने कैसे माफ़ किया, मैंने कब माफ़ी मांगी। तो बुर्गेस देखते हैं कि अरे इसे गुस्सा चढ़ गया है, तो वो खुद ही उससे माफ़ी मांग लेते हैं। थोड़ी देर बात होते ही ये बात साफ हो जाती है कि मिस्टर बर्गेस को पता चल गया है कि मॉरल का अभी ही प्रमोशन होने वाला है और इससे उन्हें कितना फ़ायदा हो सकता है। सिर्फ इसीलिए वो अपने सन इन लॉ से मिलने आए हैं और उन्हें कोई किसी बात से मतलब नहीं है। अब वो लोग आपस में बात कर ही रहे होते हैं कि तभी वहाँ Candida आ जाती है। मॉरल को बड़ा दुख होता है कि वो बातों में खो गया, उसे पता ही नहीं चला कि कब Candida के आने का समय हो गया। लेकिन Candida कहती है कि कोई बात नहीं, मैं अकेले नहीं आई हूँ, रास्ते में गाड़ी पर मुझे एक लड़का मिल गया जिसका नाम था Eugene Marchbanks. वो मेरे साथ आया है, उसने मेरी बहुत हेल्प की है और वो बाहर ही खड़ा है, जाओ जाके कैबमैन को पैसे दे दो, उसे अंदर ले आओ। अब मॉरल जो है वो बाहर जाता है और यूजीन को अपने साथ लेकर अंदर आता है और उसे मिस्टर बर्गेस से इंट्रोड्यूस करवाता है। मिस्टर बर्गेस को जैसे ही पता चलता है कि वो रॉयल फैमिली से बिलोंग करता है तो वो उसमें बड़ा इंटरेस्टेड हो जाते हैं और उसे अपने साथ डिनर करने के लिए ऑफ़र करते हैं। यूजीन उनकी इस डिनर इनविटेशन को एक्सेप्ट कर लेता है और मिस्टर बर्गेस एक ट्रेन पकड़ने के लिए वहाँ से चले जाते हैं। अब Candida जो है वो अपने घर को देखती है, घर के हालात को देखती है कितना बिगड़ गया है और उसे ठीक करते हुए घर के अंदर चली जाती है। तो जैसे ही वो अंदर जाती है, जो Eugene Marchbanks है वो मॉरल से कहता है कि मैं तुम्हारी वाइफ से प्यार करता हूँ और मुझे बिल्कुल नहीं पसंद तुम उसे किस तरह ट्रीट करते हो, उससे घर का काम करवाते हो, मानो वो तुम्हारी स्लेव हो। मैं उसे तुमसे आज़ाद करवा के रहूँगा और अब वो मेरे साथ रहेगी। अब ये सुनते ही मॉरल को बड़ा गुस्सा आ जाता है और वो उसे घसीटता हुआ घर के बाहर ले जाने लगता है। लेकिन तभी उसी समय Candida वहाँ आ जाती है और वो उनसे पूछती है कि आखिर क्या हुआ, लेकिन वो उसे कुछ बताते नहीं हैं। तो वो यूजीन से कहती है कि अभी मत जाओ, लंच कर लो हमारे साथ, फिर चले जाना। और मॉरल बेचारा कुछ कह नहीं पाता। अब आफ्टरनून का समय है, यूजीन बेचारा अकेला रूम में बैठा हुआ है, उसे मन नहीं लग रहा तो वो वहाँ पड़े प्रिंटर को यूं ही दाबने लगता है। उसी समय प्रॉसी उस रूम में एंटर करती है और उसे डांटती है कि मेरे प्रिंटर के साथ छेड़छाड़ मत करो, वो ख़राब हो जाएगा। अब ये दोनों आपस में बातें कर ही रहे होते हैं कि इनकी बातों का डायरेक्शन लव की तरफ मुड़ जाता है और वो यूजीन जो है वो प्रॉसी को फोर्स कर रहा है एक तरह से ये कन्फेस करने के लिए कि वो मॉरल से प्यार करती है। अब ये सब कुछ चल ही रहा होता है कि उसी समय मिस्टर बर्गेस की एंट्री होती है।
वो यूजीन से कहते हैं कि मैं तुम्हें कंपनी देने के लिए आया हूँ, इस टाइपराइटर के साथ बैठकर तुम बोर हो गए होगे तो चलो मैं ही तुम्हें कंपनी दे देता हूँ। ये बात सुनते ही जो प्रॉसी है वो मिस्टर बुर्गेस को ओल्ड सिली फैट हेड कह देती है। बुर्गेस को बड़ा गुस्सा चलता है, वो मॉरेल को जाकर कंप्लेन करता है कि प्रॉसी ने मुझे ऐसा कहा, लेकिन वो इस बात को इग्नोर कर देता है। अब डिनर होने में थोड़ा समय रहता है तो मॉरेल कुछ पेपर देता है बुर्गेस को पढ़ने के लिए और Candida जो है वो लैम्प्स में तेल भरने के लिए, जो पैराफिन ऑयल होता है वो भरने के लिए चली जाती है। लेकिन यूजीन जो है वो ये चीज़ देखकर बड़ा गुस्सा आ जाता है, मॉरेल को ब्लेम करता है कि मेरी Candida इस तरह के छोटे मोटे काम नहीं करेगी। तो उसी समय प्रॉसी आकर Candida से कहती है कि प्याज आ गए हैं, प्याज काट लो। अब ये सुनकर उसे और भी गहरा झटका लगता है और वो मॉरेल से लड़ पड़ता है कि तुम आखिर मेरी Candida के साथ ये क्या कर रहे हो, उसे स्लेव की तरह क्यों ट्रीट कर रहे हो। और जाकर वो Candida को कॉम्प्लीमेंट करने लगता है कि तुम बहुत खूबसूरत हो, तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए। लेकिन Candida कहती है कि नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, ये मेरा काम है, ये मुझे करना ही है, और उसे अपने साथ लेकर के चली जाती है। अब मॉरेल और प्रॉसी कमरे में अकेले रहते हैं तो मॉरेल प्रॉसी से कहता है कि तुम्हें बुर्गेस को ऐसा कुछ नहीं कहना चाहिए था, बड़े ही प्यार से समझाता है। लेकिन इतना सुनते ही वो फूट फूट कर रोने रहती है और वहाँ से भाग जाती है। तभी Candida आती है और मॉरेल से साफ साफ कहती है कि ये जो यूजीन है ये मुझसे प्यार करता है, और साथ ही एक बात और जान लो कि प्रॉसी जो है वो तुमसे प्यार करती है। तो ये बात सुनकर जो मॉरेल है वो थोड़ा शॉक्ड हो जाता है कि ये तुम क्या कह रही हो। तो इस बात पर Candida कहती है कि हाँ, तुम भले ही अपनी लेक्चर्स में, अपनी स्पीच में बहुत कुछ बताते हो, बहुत कुछ समझाते हो, लेकिन लोगों का उस पर कोई असर नहीं होता। वो तुम्हें देखने आते हैं, तुम्हें सुनने आते हैं, तुम्हारी स्पीच सुनने नहीं आते हैं। इसलिए ये मत सोचो कि स्पीच दे रहे हो तो वो तुम्हारी बातें मान लेंगे। अब ये सुनकर मॉरेल को बहुत दुख होता है। उसी समय लेक्सी आता है और मॉरेल से कहता है कि चर्च में स्पीच देने का समय हो गया है, लेकिन मॉरेल इस बात के लिए मना कर देता है। Candida को बड़ा दुख होता है कि मैंने ऐसा कुछ कह दिया इसीलिए मॉरेल नहीं जा रहा है। तो वो मॉरेल से इंसिस्ट करती है कि नहीं, तुम्हें जाना चाहिए चर्च में, मैं भी तुम्हारे साथ चलूँगी। लेकिन मॉरेल कहता है कि नहीं, मैं चला जाऊँगा, तुम्हें नहीं जाना है, तुम और यूजीन घर पे ही रहो। वो बहुत ज़िद करती है, लेकिन मॉरेल उसे वहीं छोड़कर चला जाता है।
अब Candida जो है वो चेयर पर बैठ कर के मॉरेल के आने का इंतज़ार कर रही है। यूजीन उसे अपनी पोइट्री पढ़कर सुना रहा है, लेकिन वो अपने ही ख्यालों में खोई है, उसे कोई ध्यान नहीं है यूजीन की पोइट्री पर। यूजीन को ये बात पता चलता है तो वो Candida से बातचीत करने लगता है। Candida उससे कहती है कि कुछ अच्छी बात करो, मेरा ध्यान हटाओ इन सब बातों से। तो यूजीन कहता है कि तुम्हारा नाम बड़ा अच्छा है, मेरे लिए बिल्कुल प्रेयर की तरह है, मेरा मन करता है मैं इसे बार बार लेता रहूँ। अब ये लोग बात कर ही रहे होते हैं कि उसी समय मॉरल आ जाता है और वो आकर बताता है कि आज मैंने एक बहुत ही अच्छा लेक्चर दिया, सब बड़े खुश हुए हैं। तो ये बात सुन करके Candida बड़ी खुश होती है। अब उसी समय लेसी, प्रॉसी और बुर्गेस ये तीनों भी आ जाते हैं और बुर्गेस को थैंक करते हैं कि तुमने हमें अच्छा डिनर करवाया और ऐसा कहकर ये सभी यहाँ से चले जाते हैं। अब घर में सिर्फ Candida, यूजीन और मॉरेल हैं। यूजीन और मॉरेल ये दोनों आपस में डिसाइड करते हैं कि हम अपना डिसीजन Candida के ऊपर छोड़ देते हैं, वो जिसके साथ रहना चाहेगी उसके साथ रहेगी, दूसरा चुपचाप अपनी हार मान लेगा। तो वो जा कर के इस बारे में डायरेक्टली Candida से पूछते हैं कि तुम्हें किसके साथ रहना है। Candida थोड़ा सोचती है और बोलती है कि तुम दोनों में से जिसे मेरी ज़रूरत ज़्यादा होगी मैं उसके साथ रहूँगी। तो ये सोचकर मॉरल जो है उसका मन बड़ा उदास हो जाता है कि कहीं तुम यूजीन के साथ ना रहने लगो। लेकिन Candida बोलती है कि नहीं, यूजीन को मेरी ज़रूरत नहीं है, वो मेरे बिना रह सकता है, लेकिन तुम मेरे बिना नहीं रह सकोगे, इसलिए मैं तुम्हें चुनती हूँ, अपने हस्बैंड को चुनती हूँ, और इसलिए चुनती हूँ क्योंकि उसे मेरी ज़रूरत है, ना कि मुझे उसकी ज़रूरत है। यूजीन जो है वो अपनी हार को स्वीकार कर लेता है, बोलता है कि ठीक है, मैं जानता हूँ कि मैं तुम्हारा प्यार नहीं जीत सका, लेकिन मेरे मन में एक सीक्रेट है जिससे मैं खुश हूँ, और ये कहकर वो वहाँ से जाने लगता है। Candida और मॉरेल दोनों गले लगते हैं और इसी के साथ ये प्ले ख़त्म हो जाती है। तो फ्रेंड्स, ये थी जीबी शॉ की प्ले Candida.